तो दोस्तों फाइनली काफी लंबे इंतजार के बाद आज की इस वीडियो में हम लोग Laurence Sterne की फेमस नोवेल Tristram shandy को डिस्कस करने जा रहे हैं। ये नोवेल इंस्पायर्ड थी डॉन किहोटी से। मैंने काफी लंबे टाइम से इस नोवेल को होल्ड पर रखा था, क्योंकि आप सब जानते हो कि जब तक मैं श्योर नहीं हो जाता तब तक किसी किसी भी टॉपिक पर वीडियो नहीं बनाता। तो आज की इस वीडियो में हम लोग Tristram shandy को डिस्कस करेंगे, इसके मेन आइडिया को डिस्कस करेंगे। बहुत ही कंफ्यूजिंग नोवेल है, बिना गाइडेंस के आपको समझ में नहीं आएगी। और एक बात, नोवेल को शुरू करने से पहले दोस्तों, इसके अंदर जैसी नोवेल है मैंने वैसे की वैसे ही प्रेजेंट करने की कोशिश की है। मतलब हो सकता है कि इसके अंदर आपको कुछ ऐसे वर्ड्स सुनने को मिले जो एक सभ्य समाज में रहने वाले नागरिक को पसंद ना आए। तो इस वीडियो में अगर आपको ऐसे वर्ड सुनने को मिले, या तो आप उन्हें स्किप करते हुए चलिए, या फिर आप ये वीडियो अभी बंद कर दीजिए। शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
वैसे तो इस कहानी का नाम है life and opinions of Tristram Shandy gentleman, जो इस कहानी का मेन कैरेक्टर है और वही हमें इस कहानी को सुनाता है। लेकिन मेन कैरेक्टर के कंपैरेटिवली उसके फैमिली मेंबर्स और उन दूसरे मेंबर्स की कमजोरियों को ज़्यादा बताती है ये कहानी, जो कहानियाँ ट्रिस्टम के पैदा होने से पहले ही चलती जा रही थी। इसके फादर का नाम है वॉल्टर सैंडी और इसके अंकल का नाम है टोबी शैंडी। ठीक है, तो ये दो मेन कैरेक्टर हैं Tristram shandy के अलावा। अब तक हमने जितनी भी नॉवेल्स पढ़ी होंगी ना दोस्तों, उनमें सबसे अजीब नोवेल आपको ये लगेगी, क्योंकि Laurence Sterne ने इसको लिखा ही इस तरीके से है कि बिना गाइडेंस के कोई भी इसे नहीं समझ सकता। मुझे भी बहुत प्रॉब्लम आई इसको समझने में। स्टर्न खुद एक एंग्लिकन प्रीस्ट थे, मतलब धार्मिक कामों से जुड़े हुए थे, और एक प्रीस्ट का काम बहुत ही सीरियस होता है। लेकिन स्टर्न को मजाक बनाना ज़्यादा अच्छा लगता था ज़िंदगी का, लोगों का और उस टाइम की एज ऑफ रैशनैलिटी का। सालों लगा दिए थे इसको कंप्लीट करने में स्टर्न ने। वॉल्यूम्स में इसको पब्लिश करवाया, नौ वॉल्यूम्स में इसको पब्लिश करवाया था। याद रखने वाली बात यह है कि इस बुक को लिखने के लिए स्टर्न ने किस बुक से इंस्पिरेशन ली थी? डॉन किहोटी। डॉन किहोटी मैं आपको पढ़ा चुका हूं, और जॉन लॉक की फिलॉसफी। जॉन लॉक का नाम आपने सबने सुना होगा। जॉन लॉक ने ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग पर जो अपने आइडियाज़ दिए थे वो भी इंस्पिरेशन बने थे इस नोवेल को लिखने के लिए। स्टर्न ने इन सबको मिक्स करके एक टाइप की अलग कॉकटेल तैयार की थी। जिस टाइम पर ये नोवेल लिखी गई थी उस टाइम पर रैशनलिस्ट लोगों का बहुत बोलबाला था। लोग ऐसा मानते थे कि अगर आपको दुनिया को समझना है तो पूरी दुनिया घूमने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने सोफ़ा पर बैठकर, एक कंफर्टेबल चेयर पर बैठकर भी दुनिया को समझ सकते हो, क्योंकि हम रैशनल बींग्स हैं, हमारे पास दिमाग है, हम सोच सकते हैं, इमेजिन कर सकते हैं। ये सबसे बड़ी क्वालिटी होती है इंसान के पास में कि वो सोच सकता है, इमेजिन कर सकता है। अगर आपको आमेर का किला देखना है तो आप घर पर बैठकर भी इंटरनेट पर देख सकते हो, इसे इमेजिन कर सकते हो, आपको घूमने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम रैशनल बींग्स हैं, हमारे पास दिमाग है। जबकि जॉन लॉक बोलते थे कि हमारी अंडरस्टैंडिंग जो होती है ना वो एक्सपीरियंस से आती है, बजाय कि सिर्फ और सिर्फ रैशनैलिटी से।
आप डॉन किहोटी और जॉन लॉक के आइडियाज़ का एक फ्लेवर महसूस करोगे कि कौन कौन से इंग्रेडिएंट डाले हैं, हमको समझ में आ रहा है। महसूस करोगे इस शैंडी को जब आप पढ़ोगे तो। Tristram shandy इस कहानी का मेन कैरेक्टर है। मैं कहानी शुरू कर रहा हूँ, जो अपनी कहानी खुद सुना रहा है। सच्चाई यह है कि नोवेल में उसकी कहानी से ज़्यादा इधर उधर की बातें हैं। ऐसी नोवेल को हम बोलते हैं नोवेल ऑफ डाइग्रेशन, यानी एक ऐसी नोवेल जो मेन सब्जेक्ट से ध्यान भटकाकर कहानी को डिले करती रहती है। इस नोवेल में दो कहानियां चलती है, पहली तो खुद Tristram shandy की, दूसरी उसके अंकल टोबी की, जिसने कभी वॉर लड़ी थी। अंकल टोबी जिसने कभी लड़ाई लड़ी थी और वॉर में इसको इंजरी हुई है और अभी फिलहाल ये एक विडो के पीछे पागल है। नोवेल की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि ट्रिस्टम के पेरेंट्स, मतलब मदर और फादर, सेक्स कर रहे होते हैं। तभी अचानक इसकी माँ एक सिली सा क्वेश्चन पूछती है घड़ी को लेकर। अब ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं कि वो सिली सा क्वेश्चन पूछती है, बल्कि ट्रिस्टम के फादर बोलते हैं कि कौन औरत ड्यूरिंग सेक्स ऐसे सिली क्वेश्चन पूछती है। इससे हमें अंदाजा लगता है कि ट्रिस्टम का बाप एक सूडो इंटेलेक्चुअल आदमी है जो अपनी वाइफ की फुल अटेंशन चाहता है इस क्रूशियल टाइम पर। मतलब साइंस में ज़्यादा दिमाग है इस आदमी का, जो उस वक्त लगभग हर आदमी का था। ठीक तरीके से सेक्स करने से एक अच्छा गुड बैलेंस्ड बच्चा पैदा होगा, ऐसा इस आदमी का मानना था। लेकिन ट्रिस्टम की माँ ने सब डिस्ट्रक्ट कर दिया। तो ये दुनिया में आने से पहले ही इसका पहला झटका जो इसको मिला था Tristram shandy को, उसकी माँ ने एक गलती कर दी और उसकी माँ की ये गलती उसकी लाइफ की वॉट लगाने वाली थी बाप। लेकिन यहाँ पर एक सवाल है, ड्यूरिंग सेक्स बच्चे के बारे में कौन सोचता है? तो ये एक पहला एक्सीडेंट था जो ट्रिस्टम की लाइफ में हुआ था। उसकी पैदा होने से पहले इसके फादर ने प्लानिंग कर रखी थी कि बच्चा अगर बैलेंस पैदा करना है तो ऐसे ऐसे अटेंशन की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि नहीं हो पाया। अब कहानी आगे बढ़ती है, ट्रिस्टम पैदा होता है, लेकिन उसके पैदा होने से पहले, पैदा होने से पहले ही हमें बहुत सारे कैरेक्टर्स से इंट्रोड्यूस करवाया जाता है। जैसे कि एक क्लर्जीमैन यॉरिक, ये एक क्लर्जीमैन है जिसने ट्रिस्टम को पैदा करने के लिए एक दाई भेजी थी इसके पेरेंट्स के पास। उस टाइम पर कंट्री साइड एरिया में बच्चे ऐसे ही पैदा होते थे दाइयों से, वहाँ पर कोई बड़े हॉस्पिटल्स तो हुआ नहीं करते थे। तो मिस्टर यॉरिक खुद तो एक जोकर आदमी है, क्लर्जीमैन की बात कर रहा हूँ, अपनी लाइफ को बिल्कुल सीरियसली नहीं लेता। इस कहानी में स्टर्न ने एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर की तरह रखा है इसको। इस नोवेल में जब इसकी डेथ होती है तो एक ब्लैक ब्लैंक पेज से दिखाया है इसकी डेथ को। देखो यहाँ पर नोवेल के अंदर आपको कुछ ब्लैक ब्लैंक पेज दिखेंगे, इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये फर्स्ट विजुअल सिनेमैटिक नोवेल थी जो स्टर्न ने इमेजिन की थी कि रीडर को एक नया एक्सपीरियंस देना चाहिए ब्लैक ब्लैंक पेज डालकर बीच में। अब ट्रिस्टम की ज़िंदगी का दूसरा एक्सीडेंट तब हुआ जब वो बर्थ कैनाल से बाहर आ रहा था।
उस वक्त बच्चा पैदा करने के लिए एक डॉक्टर आए थे। दरअसल ट्रिस्टम के पैदा होने से पहले ही तय हो चुका था कि इसकी डिलीवरी कहाँ पर होगी। इसकी माँ तो चाहती थी कि लंदन के एक बड़े हॉस्पिटल में डिलीवरी होनी चाहिए। उस टाइम पर एक डॉक्टर आया था, डॉक्टर स्लोप, के घर में ट्रिस्टम को पैदा करने के लिए। डॉक्टर स्लोप एक ऐसा आदमी था जो मॉडर्न मेडिसिन में बड़ा विश्वास रखता था, पुरानी दाइयों के तरीके से पैदा करना नहीं चाहता था बच्चों को, हकियानूसी इलाजों में विश्वास नहीं रखता था कुल मिलाकर। और ये अपने साथ में एक टाइप का, एक टाइप की मशीन बनाकर लेकर आया था जिससे बच्चे को आसानी से पैदा किया जा सकता है। लेकिन डॉक्टर की एक गलती की वजह से ट्रिस्टम को अपनी नाक गंवानी पड़ी। गंवानी तो क्या पड़ी, इसकी नाक, नाक फ्लैट हो गई थी उस टाइम पर। जब ये बाहर आ रहा था बर्थ कैनाल से, तो उस वक्त उस मशीन से इसने ट्रिस्टम का हिप समझकर इसके सिर को पकड़ लिया, बुरी तरीके से पकड़ा कि बच्चे की नाक दब गई। आप जानते हो एक बच्चे का शरीर कितना नाजुक होता है। जब ये बाहर आया तो इसकी नाक दब चुकी थी, फ्लैट हो चुकी थी। नाक जो सोसाइटी में बड़ी इंपॉर्टेंस रखती है, जिसकी जितनी बड़ी नाक सोसाइटी में उतनी इज्जत, कहीं ना कहीं इस नोवेल में डबल मीनिंग्स है। यहाँ पर नोज का साइज जो है कहीं ना कहीं पीनस के साइज को सिंबलाइज करता है। ये दूसरा बड़ा एक्सीडेंट था जो ट्रिस्टम की लाइफ में हुआ था। उसी बर्थ के टाइम पर, पैदा होने के टाइम पर ट्रिस्टम अपने अंकल टोबी के बारे में भी हमें बताता है, जो दूसरा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है ट्रिस्टम के अलावा इस नोवेल के अंदर। अंकल टोबी जो है एक जेंटल आदमी है। 1692 में ये वॉर में लड़ा था और उसी वॉर में लड़ते वक्त ये इंजर्ड हो गया था। इसकी इंजरी किसी जगह पर है, एक ऐसी खास जगह जिसके बारे में ये किसी को बताता नहीं है। और उस खास जगह पर जो इंजरी हुई है उसकी वजह से ये बड़ा नाइस बंदा हो गया है, हम्बल हो गया है, लेकिन इसे कुछ याद नहीं है लड़ाई के बारे में कि लड़ाई में क्या हुआ था। ट्रिस्टम हमें बोलता है कि ऐसा इसलिए नहीं है कि इसे याद नहीं है, इसकी मेमोरी अच्छी नहीं है, बल्कि ऐसा इसलिए है क्योंकि अंकल को बताना नहीं आ रहा है। अगर आपके पास वर्ड्स नहीं होते then your memory fails anyway. ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग आइडिया है जो यहाँ पर ट्रिस्टम ने बताया कि मेमोरी का डायरेक्ट कनेक्शन लैंग्वेज से होता है। अगर आपके पास लैंग्वेज नहीं होगी, your memory fails anyway. आप देखना अंकल टोबी ने अपने घर के बैकयार्ड में एक बैटलफील्ड बना रखा है, पूरा मैप बना दिया है, बैटलफील्ड बना दिया है इस तरीके से कि वहां पर ये जंग भी लड़ता है अपने सर्वेंट के साथ में। अगर आदमी कुछ बनाने के लिए इतना ज़्यादा ऑब्सेस्ड है तो वो ज़रूर एक वुमन को अट्रैक्ट करना चाहता है। तो मैं उस वुमन के बारे में आपको बाद में बताऊंगा आगे। तो ट्रिस्टम की नाक चली गई, दूसरा एक्सीडेंट हो गया उसकी लाइफ में। और इसका हर्जाना इसके बाप ने कैसे अदा किया कि एक ग्रैंड सा नाम दूंगा, एक ग्रैंड सा नाम चूज करके ट्रिस्टम के लिए। पहले ट्रिस्टम का नाम चूज किया गया था एक लेजेंडरी ग्रीक फिगर के नाम पर, ट्रिस्मेगिस्टस। लेकिन एक बार फिर से मिसकम्युनिकेशन की वजह से उस सर्वेंट गर्ल ने गलत सुन लिया और इसका नाम ट्रिस्मेगिस्टस से ट्रिस्टम पड़ गया।
इसका मतलब होता है सॉरोफुल, यानी दर्द भरा। इन्होंने कोशिश तो की थी कि बच्चे का नाम चेंज कर दे, लेकिन आगे कोई प्रॉब्लम ना हो इस डर से इन्होंने ट्रिस्ट्रम ही रहने दिया इसका नाम। तो पैदा होने से नाम रखने तक इसकी ज़िंदगी में तीन बड़े एक्सीडेंट्स हो गए। एक्सीडेंट्स ही एक्सीडेंट्स हुए। कुछ भी इसकी रैशनल फादर के प्लान के हिसाब से नहीं हुआ। इसके फादर ने इसके पैदा होने से पहले ही प्लानिंग कर रखी थी कि बच्चे का फ्यूचर ऐसा होगा, वैसा होगा। तीन बड़ी ट्रेजडीज हो चुकी है इसकी लाइफ में। अब इसका बाप सिर्फ़ एक ही चीज़ कर सकता था, इसको एक सॉलिड फ्यूचर के लिए एक सॉलिड एजुकेशन देकर एक बढ़िया सा फ्यूचर दे सकता था। लेकिन दोस्तों यहाँ भी एक एक्सीडेंट हो गया इसकी लाइफ में। जब ट्रिस्टम नर्सरी में था, मतलब पढ़ रहा था, तो उस वक्त इसको सुसु जाना था और उस वक्त इसका पॉट मिसिंग था। तो उस वक्त एक विंडो थी जो ऊपर की तरफ़ खुलती थी। उस विंडो के बाहर ये पी कर रहा था। जैसा कि उस वक्त इंग्लैंड में काफ़ी शराबी स्टूडेंट्स करते थे Laurence Sterne के टाइम पर। तो वो विंडो आकर गिरी इसके नुन्नू पर और ना चाहते हुए भी ट्रिस्टम का कट गया। और ये सीन यहीं पर ख़त्म, टाटा हो गया। ज़िंदगी चलती रही। ट्रिस्टम बड़ा हुआ और आगे चलकर ट्रैवल्स की कहानियाँ बताता है। ये ट्रैवलिंग को इतना पसंद करने लगा कि एक ट्रैवल राइटर बन गया। देखो, एक चीज़ जो इस कहानी में ट्रिस्टम अवॉइड कर रहा है, अवॉइड कर रहा है, बार बार अवॉइड कर रहा है, वो है अंकल टोबी का लव अफेयर। अंकल टोबी का लव अफेयर है एक विडो के साथ। अंकल की मुलाकात विडो से तब हुई थी जब वो वॉर से लौटे थे। तो उस वक्त औरत भी अंकल को बहुत पसंद करती थी, लेकिन वो एक सवाल पूछती है अंकल से, जो सिर्फ उस विडो के दिमाग में नहीं बल्कि हर एक रीडर, मेरे, आपके, जो हम सब जानना चाहते हैं। वो विडो वही सवाल पूछती है अंकल टोबी से कि अंकल टोबी को कौन सी खास जगह पर इंजरी हुई है और क्या वो इंजरी अंकल के परिवार को आगे बढ़ाने के आड़े तो नहीं आएगी। वो विडो पूछती है कि आपकी इंजरी एग्जैक्टली आपके शरीर के कौन से हिस्से में है। अंकल टोबी इसका मैप की तरफ इशारा करके जवाब देते हैं, मतलब वो कहते हैं कि इस जगह पर मुझे इंजरी हुई थी। वो ये नहीं जानना चाहती थी कि किस जगह पर हुई थी, वो ये जानना चाहती थी कि शरीर के कौन से हिस्से पर हुई है। और वो समझ गई कि टोबी की परिवार आगे बढ़ाने वाली डिवाइन पावर्स जा चुकी है। फिर इसके बाद क्या था, टोबी का विडो के साथ रोमांस ख़त्म हो गया, विडो ने ही ख़त्म कर दिया। और इसी फेलियर के साथ, अंकल टोबी के फेलियर के साथ ये नोवेल ख़त्म होती है। भले ही हमने कितनी भी साइंटिफिक प्रोग्रेस कर ली हो दोस्तों, इस नोवेल का मेन आइडिया क्या है कि भले ही हमने कितनी भी साइंटिफिक प्रोग्रेस कर ली हो, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिन पर हमारा कंट्रोल नहीं।
देखो, कोई भी इंसान अपनी डेस्टिनी खुद नहीं लिख सकता। हाँ, इंसान कोशिश कर सकता है, लेकिन सब कुछ एग्जैक्ट वैसे नहीं होगा जैसा वो चाहता है।
बल्कि चीज़ें वैसे होती है जैसे उसके आसपास की सिचुएशंस चाहती है। फॉर एग्जांपल, आप लोग अभी किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो बहुत शिद्दत से, मान लो सरकार बदल गई या फिर वो कहे कि हमारे पास वैकेंसी नहीं है, एग्ज़ाम कैंसिल कर दे, कोई क्या कर लेगा। फिर रोड एक्सीडेंट हो जाए, कुछ भी ऐसा हो जाए जिससे आपने जो प्लान किया है वो सब बिगड़ जाए, तो इसका मतलब तो ये हुआ कि सब कुछ पहले से तय है। हम लोग कितनी भी कोशिश कर लें स्ट्रेट जाने की, लेकिन सिचुएशंस हमें दायां बायां किसी भी साइड मोड़ सकती है, हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है। इसलिए आज की डेट में एआई जितना ग्रोथ कर रहा है, आपने आसपास लोगों को बोलते हुए सुना होगा कई बार कि कभी-कभी ऐसा लगता है ये सब कुछ पहले से तय था, ये सब कुछ तो होना ही था, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, लेकिन होना था। ऐसा बोलकर हम इस बात को प्रूव करते हैं कि किसी की भी सोच इंडिपेंडेंट नहीं है। सेम उस वक्त जब Laurence Sterne ने ये नोवेल लिखी, लोग हर चीज़ को लॉजिकली समझना पसंद करते थे, जैसा कि आज भी करते हैं। बड़े-बड़े फिलोसोफर्स जैसे लीबनस, जो जर्मन मैथमेटिशियन थे, ऐसा मानते थे कि हर चीज़ को कॉज एंड इफेक्ट के प्रिंसिपल के थ्रू समझा जा सकता है। कुछ भी हो कॉज एंड इफेक्ट के थ्रू समझा जा सकता है, एक्सप्लेन किया जा सकता है। तो आप सोचो कि यहाँ पर शैंडी बोलता है, Tristram shandy जो इस किताब को लिख रहा है, कि मैं अपनी लाइफ को एक रैशनल तरीके से सुनाता हूँ, मैं सारे कारणों का पता लगाकर बताऊंगा पापा कसम, जिन कारणों की वजह से मैं पैदा हुआ और आज जो आज आपके सामने बन पाया हूँ, इस किताब को लिख रहा हूँ, क्या मेरे बाप ने या मेरी माँ ने कोई कमी छोड़ी थी कि मैं सक्सेसफुल ना हो पाऊँ? कहीं कोई कमी रह गई हो? एक एक छोटी से छोटी डिटेल्स डालूंगा और इन्हीं डिटेल्स को डालने के चक्कर में बुक की स्टार्टिंग से लेकर 200 पेजेस तक तो वो पैदा ही नहीं हुआ। कितनी बड़ी बात है। तो कॉज एंड इफेक्ट के चक्कर में उलझोगे तो उलझते ही रह जाओगे। हाँ, स्टर्न ने बड़ा अच्छे तरीके से रीडर को ये इमेजिन करवाने की कोशिश की है, इसलिए इस नोवेल को हम एक आर्टिस्टिक अचीवमेंट कह सकते हैं। फ्यूचर का रीडर भी, यानी कि हम सब, अपने कॉन्टेक्स्ट से जोड़कर इसको पढ़ रहे हैं। ये फ्यूचर में एक इमेजिनेटिव छलांग है जो स्टर्न ने लगाई है। तभी तो कहते हैं कि आर्ट टाइमलेस होता है। जब ये पब्लिश हुई थी तो ये नोवेल बहुत न्यू थी। आप ये सोचो 30-40 साल ही तो हुए थे नोवेल्स को शुरू हुए। तो उस टाइम के जैसे नोवेलिस्ट थे तो रीडर भी वैसे ही थे, वैसी चीज़ें पढ़ना पसंद करते थे। तो उसके बाद में विक्टोरियन एज में ये नोवेल जाके सो गई, मतलब कहीं गायब सी हो गई, ऐसा लगा जैसे मर गई, लेकिन वो सो गई थी। अब ऐसा क्या रीज़न था कि विक्टोरियन एज में इस नोवेल को इतनी पॉपुलैरिटी नहीं मिली? इसका सीधा सा रीज़न था इसकी वल्गरिटी, इसकी ओछी लैंग्वेज। विक्टोरियंस ने स्टर्न को बदनाम करने के लिए लिखा कि इन्होंने बहुत सारे लिटरेचर से मटेरियल चोरी किया है। वो लोग इस बात को समझ ही नहीं पाए कि ये एक आर्टिस्टिक अप्रोच है, ये चोरी करना नहीं होता। उन्होंने ये तो देखा ही नहीं कि मिस्टर यॉरिक जो एक कैरेक्टर है इस नोवेल में, उस कैरेक्टर के मरने पर यहाँ पर नेक्स्ट पेज, नेक्स्ट पेज को एकदम ब्लैंक रख दिया उसकी याद में। शायद रोने के लिए, विलाप करने के लिए, बुक के डाइग्रेशंस को दिखाने के लिए बुक के बीच में ये जो टेढ़ी मेढ़ी लाइंस यहाँ पर बनाई है, ये पहला ग्राफिक टच ही तो था जो उन्होंने ट्राई किया था अपने टाइम पर Laurence Sterne ने। इस किताब को लिखने के लिए इतनी सारी फिजिकल क्वालिटीज़ का यूज़ किया स्टर्न ने, अपने आसपास के फिलोसोफर्स को पढ़ा, इतना ज्ञान इकट्ठा किया और इस अकेली बुक के अंदर डाला। लेकिन एक क्रिटिक, जॉन फ्रायर नाम का क्रिटिक, उसने नोटिस किया कि यार ये तो उधार का लिटरेचर है, और नेगेटिव कमेंट करने के लिए कि चलो हम इसको बताते हैं दुनिया को कि रॉबर्ट बर्टन की एनाटॉमी ऑफ मेलांकोली नाम की एक बुक है, उसमें से लाइन टू लाइन चोरी करके इस वर्क के अंदर काफ़ी कुछ लिखा है स्टर्न ने। उसने बताया और विक्टोरियंस ने यूज़ करना शुरू कर दिया स्टर्न को डिफेम करने के लिए। कॉमेडी के लिए रॉबेले की के वर्क गार्गेंटुआ और पेंटाग्रुएल को यूज़ किया है, क्योंकि स्टर्न उनकी वल्गर कॉमेडी के फ़ैन थे। वो नाक वाला सीन तो पूरा ही उनसे इन्फ्लुएंस होकर लिखा है स्टर्न ने। सटायर्स के लिए पोप और स्विफ्ट, और मॉरल टीचिंग्स के लिए John Locke, philosophical moral teachings के लिए जॉन लॉक। जबकि अंकल टोबी का कैरेक्टर तो डॉन किहोटी से काफ़ी हद तक, डॉन किहोटी का कैरेक्टर है उससे काफ़ी हद तक सिमिलर है। तो इस तरीके से विक्टोरियंस ने स्टर्न को डिफेम करना शुरू कर दिया, वो उनकी आर्टिस्टिक अप्रोच को समझ ही नहीं पाए। लेकिन आज का रीडर इसको क्यों पढ़ रहा है? क्योंकि आज के रीडर को ऐसा लगता है कि ये टेक्स्ट भले ही एटीन सेंचुरी में लिखा गया था, लेकिन आज ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी वालों के लिए ये टेक्स्ट लिखा गया है। हमारी सिचुएशन से ये ज़्यादा रेलेवेंट है। स्टर्न ने ये बताने की कोशिश की है कि इस कहानी का असली प्रोटैगनिस्ट, असली हीरो Tristram shandy नहीं है, बल्कि उसका तो रोल ही कितना है कहानी के अंदर। असली हीरो है परिस्थितियां, सर्कमस्टेंसेस, क्योंकि इंसान अपनी आसपास की परिस्थितियों के हिसाब से ही बनता है, वो अपनी सर्कमस्टेंसेस का प्रोडक्ट होता है। ऐसा वो तय करता है, हमेशा वैसा नहीं होता, सर्कमस्टेंसेस उसे अलग डायरेक्शन में ले जाती है। आप खुद सोचो, क्या ट्रिस्टम के माँ बाप को पता होता कि आगे चलकर उनका बेटा अपने बाप की प्राइवेट डायरी को पढ़कर राइटर बनकर फ्यूचर में पूरी दुनिया को बताएगा कि किस तरह से उसके जन्म की शुरुआत हुई, किस तरह से उसके माँ बाप ने उसे कंसीव किया, तो क्या वो उसे पैदा करते? कभी नहीं। आपको याद होगा वो स्टार्टिंग का सीन जब ट्रिस्टम की माँ उसके फादर को डिस्टर्ब कर देती है, जब वो सेक्स कर रहे होते हैं। कहानी की स्टार्टिंग में एक सवाल पूछती है, क्या तुमने क्लॉक को विंड अप किया? इसका मतलब ये है कि ट्रिस्टम का फादर जो है इस चीज़ को एक टाइम के हिसाब से करता है, हफ्ते में एक दिन डिसाइड करके और घड़ी में सेट करके ऐसा कुछ। तो उसका बाप इस बात पर झल्ला कर पूछता है कि did ever woman since the creation of the world interrupt a man with such a silly question? तो बच्चा पैदा करने के लिए खास इंग्रेडिएंट की ज़रूरत थी, वो थी लव, जो ट्रिस्टम को पैदा होते वक्त, मतलब जब उसकी माँ उसे कंसीव कर रही थी तो उस वक्त वो खास इंग्रेडिएंट नहीं डला, जिससे उसकी आने वाली लाइफ ट्रबल्स में होने वाली थी। चीज़ साफ देखने को मिलती है कि स्टर्न ने इस नोवेल को लिखने के लिए काफ़ी मेहनत की थी। वो ग्रीक जानता था, लैटिन जानता था, अपने टाइम के सारे मेजर फिलोसोफर्स को उसने पढ़ रखा था, अपने बैकग्राउंड का भी काफ़ी हद तक यूज़ किया था। आप देखना थर्ड वॉल्यूम के अंदर आपको एक पेज तो लैटिन में मिलेगा, एक पेज इंग्लिश में मिलेगा। बीच बीच में आपको कुछ लाइंस मिलेगी ऐसी जो डाइग्रेशन को बताती है, नोवेल के डाइग्रेशन को बताती है। मतलब पूरा ग्राफिक टच देने के लिए काफ़ी सारी फिलोसफीज़ का यूज़ करके इस वर्क को तैयार किया था स्टर्न ने। और इस नोवेल में आपको एक चीज़ और देखने को मिलेगी कि नोवेल के कैरेक्टर्स के बीच में एक कम्युनिकेशन की प्रॉब्लम है जो स्टर्न ने जानबूझकर रखी है। कैरेक्टर्स एक दूसरे से ठीक से कम्युनिकेट नहीं कर पाते इस नोवेल के अंदर, अपनी बात दूसरे सामने वाले कैरेक्टर को ठीक से समझा नहीं पाते। इसी वजह से ट्रिस्ट्रम का नाम बदल गया। ट्रिस्ट्रम का नाम ट्रिस्मेजिस्टस होना चाहिए था, वो बदल गया। रीज़न साफ है, मिसकम्युनिकेशन। फ्रांसिस बेकन ने इसके ऊपर अपनी एक थ्योरी दी थी डोला, जिसमें उन्होंने दो इंसानों के बीच में कम्युनिकेशन प्रॉब्लम की वजह से इस चीज़ को स्टडी किया कि वर्ड्स आपके लिए तब प्रॉब्लम बन सकते हैं जब कोई गलत तरीके से इस चीज़ को समझ ले, आपके वर्ड्स को समझ ले। जैसे मैंने कहानी सुनाते वक्त आपको बोला था, ना चाहते हुए भी ट्रिस्ट्रम का कट गया। अब कट गया को लोग किस तरीके से लेंगे, ये मिसकम्युनिकेशन हुई। कोई कैसे लेगा, कोई कैसे लेगा। मॉडर्न साइंस ऐसा बोलती है कि सब कुछ प्रेडिक्टेबल है, लेकिन स्टर्न मजाक बनाकर हंसते हैं इस चीज़ पर कि एवरीथिंग is unpredictable. आप उन एक्सीडेंट्स को अपनी लाइफ में नहीं रोक सकते, कंट्रोल नहीं कर सकते जो होने वाले हैं, जो होंगे ही, और उन्हीं एक्सीडेंट्स का बड़ा कंट्रोल होता है आपकी फ्यूचर लाइफ पर। लोग कोशिश में लगे रहते हैं कि वो एक कंफर्टेबल प्रेडिक्टेबल लाइफ जिएं, लेकिन कितने भी प्लान्स बना लो, एक छोटी सी चीज़ सब खत्म कर देती है। पढ़े लिखे over the top academic bookish लोगों का मजाक बनाते हैं यहाँ पर स्टर्न। जिंदगी कहीं पर पहुंचने का नाम नहीं है, बल्कि जिंदगी तो वो है जो आज आप कर रहे हो, जहां आज आप हो। ट्रिस्ट्रम के फादर ने भी अपने बेटे का फ्यूचर को लेकर कितने परेशान थे, पैदा होने से पहले ही एक स्ट्रेट लाइन बनाने की कोशिश की थी उस आदमी ने, लेकिन ज़िंदगी पर तो एक्सीडेंट्स रूल करते हैं ना। हम अपनी ज़िंदगी में धक्के खा खा कर वैसे ही चलते हैं जैसे एक शराबी मैखाने से लड़खड़ाकर अपने घर की तरफ पहुंचता है। तो हंसो, हर मोमेंट को एंजॉय करो, क्योंकि जब कुछ फिक्स ही नहीं है तो ये नोवेल भी फिक्स नहीं है। देखना, ये नोवेल पोस्ट मॉडर्न विचार को लेकर चलती है कि कुछ भी फिक्स नहीं है। आप अब्सर्ड लिटरेचर पढ़ो, काफ़ी हद तक ऐसा ही लगेगा।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो।